बहाडी में एक शब्द है कि अपनी खाल्टी में रहना चाहिए मैं मंत्री जी को कहना चाहूंगा अपनी खाल्टी में रहे जो उनकी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है उसे उपर कमेंटरी जो है नेताओं के बारे में ना करें My family represents one third of Himachal Pradesh जाए वो 17 विधान सबाह हलके है जाए वो मेरा निर्वाचन क्षेत्र है जाए वो हमारे जो और दो और निर्वाचन क्षेत्र है इसलिए मुझे किसी से certificate लेने की आविशक्ता नहीं है The people of Himachal Pradesh have reposed faith in our family और मुझे इन लोगों से जो है कोई certificate लेने की आविशक्ता नहीं अधियक्ष मौदे मैं महत्वपूरन मसला आपके बीच लाना चाहता हूं वैसे महत्वपूरन इव्यक्तिकत रूप से मेरे लिए है पिछले कुछ दिन पहले जब गवरनर एड्रेस हो रहा था ट्रेजरी बेंट से एक respected member ने, minister ने मेरे पिता जी के बारे में कुछ टिका टिपनी करी है मैं उस पे, because today he is not in the house to defend himself and he is not in the wall to defend himself इसलिए मैं कुछ चीजें जो है तत्युक के साथ वो माननिया सदन के बीच में लाना चाहता हूं पहली बात तो, मंतरी महदे ने ये जो बाते कुछ केसिस के बारे में कही है मैं ये clear करना चाहता हूं कि जिस CBI या ED केसिस के बारे में उन्होंने जिकर किया है वो केसिस सुप्रीम कोट में पेंडिंग है and as far as he is concerned the cases against him have been abated by the trial court और इनको पता होगा अबेशन का मतलब होता है it is akin to acquittal because today he is not in this world to defend himself all those matters that he had mentioned have been abated वो आज कोट में नहीं है पहली बात और दूसरी बात मैं इस चीज़ के खिलाफ defamation लाना चाहता था but I was told by my lawyers कि जो भी proceedings house के अंदर होती है they are immune to judicial proceedings इसलिए मैं house के अंदर ये बात कहना चाहता था कि भाडी में एक शब्द है ये अपनी खाल्टी में रहना चाहिए मैं मंत्री जी को कहना चाहूँगा अपनी खाल्टी में रहे stay in your skin और अपनी जो उनकी political understanding है उससे उपर commentary जो है नेताओं के बारे में ना करें जो लोग आज इस दुनिया में अपने को defend करने के लिए उपस्तित नहीं है और तीसरी बात ये political जो है एक उसकी कह रहे थे हमारे परिवार के political कद की बात करे थे मैं इनको याद लाना चाहूँगा कि आज even today when he is not in this world आफ उसके बात जो चुनाव हमाचल परदेश के अंदर हुए है today as we speak my family represents one third of हमाचल परदेश चाहे वो सत्रा विधान साभा हलके है चाहे वो मेरा निर्वाचन कशेतर है चाहे वो हमारे जो और दो और निर्वाचन कशेतर है इसलिए मुझे किसी से certificate लेने की आवशक्ता नहीं है the people of हमाचल परदेश have reposed faith in our family और मुझे इन लोगों से जो है कोई certificate लेने की आवशक्ता नहीं है मैं मंतरी जी से निवेदन करूँगा अपने काम पे ध्यान दे अपने department में ध्यान दे और इस तरीके के टिपा टिपनी उन लोगों के उपर ना करें जो छे बार जिन्होंने हमाचल परदेश का निर्तित्व किया चुका है और ऐसे दल बदलू नेता जो आज भाजपा में है कल आम आदमी पाटी का जोला उठा के चल रहे होंगे मुझे इन लोगों से certificate लेने के आवशकता नहीं है we are responsible to the people of एमाचल परदेश and as I rightly said my family is representing one third of एमाचल परदेश and I don't need a certificate from this minister